प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब घर में बहुत अच्छे से होंगे, सारे सेफ्टी रूल्स फॉलो कर रहे होंगे और पढ़ाई भी कर रहे होंगे। आज हम व्याकरण का पाठ चार संज्ञा पढ़ेंगे। उससे पहले मैं आपसे पूछूंगी कि आप सबका नाम है ना? किसी का नाम ऋषि, किसी का नाम मीरा, किसी का नाम राधा, किसी का नाम सूरज, है ना? तो आज हम इन्हीं नामों के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, संसार में कोई भी ऐसा व्यक्ति, वस्तु, स्थान या चीज़ नहीं है जिसका कि कोई नाम न हो। हर चीज़ का कोई ना कोई नाम होता है और इन्हीं नामों को हम संज्ञा कहते हैं। आज हम संज्ञा के विषय में पढ़ेंगे कि क्या-क्या चीज़ें संज्ञा के अंतर्गत शामिल हैं। आपके घर में, आपके आसपास जितनी भी चीज़ें हैं, सभी का कुछ न कुछ नाम होगा। आप अपने घर में, कमरे में बैठे होंगे, आसपास देखिए, अलमारी रखी है, टीवी है, fridge, cooler, study table, music, musical instruments, cooker, कढ़ाई, बेड, सेंटर टेबल, ये सारी चीज़ें संज्ञा के अंदर आती हैं क्योंकि इनका पर्टिकुलर कोई नाम है। आप अलमारी को फ्रिज या फ्रिज को अलमारी नहीं कह सकते। अलमारी कपड़े रखने के काम आती है और उसे हम अलमारी के ही नाम से जानते हैं। रेफ्रिजरेटर या फ्रिज चीज़ों को ठंडा और सुरक्षित रखने के काम आता है, उसे हम फ्रिज के नाम से ही जानते हैं। इस प्रकार से हर व्यक्ति वस्तु का कोई ना कोई पर्टिकुलर नाम होता है और इन्हीं नामों को हम संज्ञा कहते हैं। आपके पुस्तक में पृष्ठ क्रमांक 20, पेज नंबर 20 में दिया हुआ है संज्ञा नाम वाले शब्द, जिसे हम इंग्लिश में नाउन कहते हैं। नाम से होती सबकी पहचान। सभी का कोई ना कोई नाम ज़रूर होता है। जैसे देश के प्रथम प्रधानमंत्री जो थे वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। उन्हें हम उसी नाम से पुकारते हैं। हम इंदिरा गांधी या राजीव गांधी नहीं कह सकते। भारत की राजधानी है नई दिल्ली, कोलकाता या चेन्नई नहीं कहा जा सकता। सचिन तेंदुलकर क्रिकेट के महान खिलाड़ी हैं। गंगा इस देश की पवित्र नदी है और ताजमहल आगरा में है।
इन सारे सेंटेंस में, इन सारे वाक्यों में आपने देखा होगा कि किसी न किसी नाम का उल्लेख हुआ है, कोई ना कोई नाम शामिल हुआ है। जैसे जवाहरलाल नेहरू एक व्यक्ति का नाम है, भारत हमारे देश का नाम है, नई दिल्ली इस देश के एक शहर का नाम है जो कि हमारे देश की राजधानी है। सचिन तेंदुलकर क्रिकेट के महान खिलाड़ी हैं। सचिन तेंदुलकर एक व्यक्ति का नाम है, क्रिकेट एक खेल का नाम है। गंगा एक नदी का नाम है, ताजमहल एक इमारत का नाम है और आगरा एक स्थान का या जगह का नाम है। इस प्रकार सभी का कोई ना कोई नाम ज़रूर होता है और इन्हीं नामों को संज्ञा कहते हैं। बच्चों, नीचे एक एक्टिविटी दी हुई है, उसे आप लोग सब कंप्लीट करेंगे। तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम डैश है। इस डैश खाली जगह पे आप सभी को अपना नाम अच्छी राइटिंग में लिखना है सही मात्रा के साथ। उसके नीचे दिया है, यह कौन बैठा है? आप पहचान रहे हैं ये कौन बैठा है? हम्म ये है एक कुत्ता। तो आप नीचे लिखेंगे, यह कुत्ता बैठा है। उसके साइड में एक लड़की बैठी हुई है। यहाँ पर आपसे प्रश्न किया जा रहा है, लड़की किस पर बैठी है? आप लोगों को समझ में आ रहा है लड़की किस पर बैठी है? हाँ, उसके चार पाए हैं और उसे हम कुर्सी के नाम से जानते हैं। तब यहाँ पे लिखेंगे, लड़की कुर्सी पर बैठी है। बच्चों, ये क्या है, आप सब पहचानते हैं इसे? ये हमें दूध देती है। ये कई रंगों की होती है, जैसे सफ़ेद, काली, भूरी। इसके दो सींग होते हैं और ये अम्मा की आवाज़ निकालती है। हम्म हम्म पहचान गए ना? हाँ, यह एक गाय है। इसे किस नाम से जानते हैं बच्चों? चिड़िया? नहीं ना? हम्म तो कोयल होगी। क्या कहा? नहीं? अच्छा, मतलब आप सब इसे पहचानते हैं। हाँ, यह एक मोर है। आपके सामने एक चित्र दिख रहा है, क्या आप इसे पहचान रहे हैं? शाम के समय अक्सर आजकल लोग अपने घर की छतों पर इसे उड़ाते हैं। क्या है ये? तितली?
नहीं, यह एक पतंग है। और यह आपके सामने क्या है? पत्ता गोभी। नहीं ना? हाँ, क्योंकि इसे हम फूल गोभी के नाम से जानते हैं और यह इसे हम पत्ता गोभी नहीं कह सकते। नीचे उसके ताजमहल का चित्र है। यह इमारत सफ़ेद संगमरमर के पत्थरों से बना है और यह ताजमहल के नाम से प्रसिद्ध है। बच्चों, इस प्रकार आपने देखा कि हमारे आसपास की चीज़ें या हमारे देश में या पूरी दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं, सभी का कोई ना कोई नाम है और उन्हीं नामों से हम उन्हें जानते हैं। आपकी पुस्तक में पृष्ठ क्रमांक 21 में पेज नंबर 21 में दिया हुआ है नाम कैसे कैसे। यहाँ पे आदमियों या लड़कों के नाम रमेश, मोहन, कमल, इस प्रकार से आप अपने पापा का, दादाजी का, भाई का, चाचा का नाम लिख सकते हैं। औरतों या लड़कियों के नाम में नीलम, रेखा, जया, यहाँ पर आप अपनी दादी, माँ या चाची, बहन का नाम लिख सकते हैं। शहरों के नाम में दिल्ली, मुंबई, आगरा की जगह आप अपने निवास स्थान जहाँ पर आप रहते हैं रायपुर शहर का नाम लिख सकते हैं। आपके रायपुर शहर के आसपास आने वाले आपकी नानी का घर जिस गांव में हो या दादा का घर जिस शहर में हो उसका नाम भी लिख सकते हैं। वस्तुओं के नाम में आपके आसपास जितनी भी वस्तुएं दिख रही है, आपकी पुस्तक, पेंसिल, इरेज़र से लेकर के ग्लास मम्मी के किचन तक पहुंच जाते हैं, है ना? ग्लास, कढ़ाई, थाली, ये सब लिख सकते हैं। पशुओं के नाम में गाय, भैंस, बकरी, पक्षियों के नाम मोर, कोयल, चिड़िया, पेड़ पौधों के नाम में नीम, पीपल, गुलाब, फलों के नाम आम, केला, अमरूद, देशों के नाम भारत, चीन, जापान, नदियों के नाम गंगा, यमुना, कावेरी, इमारतों के नाम ताजमहल, लाल किला, कुतुब मीनार। बच्चों, इस प्रकार से हर व्यक्ति का, हर स्थान का, हर जानवर का, हर पक्षी का, पेड़ पौधे का, देशों के, नदियों के, इमारतों के, हर चीज़ों के नाम होते हैं और इन्हीं नामों को हम संज्ञा कहते हैं। इस प्रकार से आपका यह चैप्टर फोर संज्ञा नाउन कंप्लीट हो रहा है। इसके एक्सरसाइज आपको आपके व्हाट्सएप ग्रुप में दिया जाएगा, उसे आप जल्दी ही कंप्लीट करिएगा और नेक्स्ट चैप्टर के लिए फिर से प्रिपेयर रहिएगा। सारी चीज़ों के नाम आप लिख सकते हैं, एग्ज़ाम में कुछ भी ऐसा नहीं है जिसका नाम आप संज्ञा में शामिल न कर सकें। तो बच्चों, good luck for your examination, be prepared.